ऐसे ही बैठे इधर भईया थे दाएं जानिब उनके नजदीक बड़ी आपा शबाना को लिए अपनी ससुराल के कुछ किस्से लतीफे बातें यूं सुनाती थी हसे पढ़ते थे सब सामने अम्मा वहीं खोले पिटारी अपनी मुभरे पान से समधन की इन ही बातों पर जुनजलाती थी कभी तंस से कुछ कहती थी हमको गेरे हुए बैठी थी नईमा शहनाज वकफे वकफे से कभी दोनों में चश्मक होती हस्ब मामूल संभाले हुए खानादारी मंझली यापा कभी आती कभी जाती थी हमसे दूर अबबा उसी कमरे के एक कौने में काख़ात अपने अराजी के लिए बैठे थे यक बैक शोर हुआ मुलक नया मुलक बना और एक आन में महफिल हुई दरहम बरहम आँख जो खोली तो देखा कि जमीन लाल है सब तक्वियत जहन ने दी ठहरो नहीं खून नहीं पान की पीक है ये अम्मा ने थूकी होगी झाल